So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे, सभी की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस कल आप लोगों के साथ लाइव मिलकर के बड़ा मज़ा आया, बहुत फन आया और हम लोगों ने जो प्रैक्टिस की, मुझे लगता है उस प्रैक्टिस से आप लोगों को बहुत मदद मिली होगी। और साथ ही साथ हेल्पिंग वर्ब से रिलेटेड जो मेजर डाउट्स रहते हैं, खास करके हैज़ हैव में रहता है या फिर वॉज वर में रहता है या फिर डू डज में रहता है, विल शैल में रहता है, ये मेजर डाउट्स हमारे क्लियर हुए कि कहाँ पर हमें किस तरीके का हेल्पिंग वर्ब यूज़ करना है। अब हेल्पिंग वर्ब के बाद नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक आता है वो है मेन वर्ब का, कि हमें किस टेंस के अकॉर्डिंग किस तरह का मेन वर्ब जो है वो इस्तेमाल करना चाहिए। तो आज हम मेन वर्ब से रिगार्डिंग फंडामेंटल्स को देखेंगे, बेसिक्स को देखेंगे कि कहाँ कौन सा मेन वर्ब यूज होता है, और कल उसी की प्रैक्टिस करेंगे। बिल्कुल वैसे ही प्रैक्टिस करने वाले हैं जैसे हमने हेल्पिंग वर्ब की प्रैक्टिस की है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। मेन वर्ब से रिगार्डिंग हमारा सेशन होने वाला है कि मेन वर्ब किस तरीके से यूज किया जाना चाहिए। उससे पहले मैंने जो होमवर्क दिया था आप लोगों को, अभी तक भी अगर किसी ने होमवर्क नहीं किया है ना और ईमानदारी से अगर TRANSLATION सीखना चाहते हो तो अभी इस वीडियो को पॉज कर लो और पहले जाकर के पिछले वाले लेक्चर पे आप अपने होमवर्क के आंसर लिख दो। सच कह रहा हूं, अगर ईमानदारी नहीं रखोगे ना तो कुछ भी नहीं हो सकता। आपको ऑनेस्टी तो रखनी ही पड़ेगी, ईमानदारी से अपने हिस्से का जो काम है वो पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी आप आगे कुछ कर पाएंगे। नहीं तो फिर आप ये सीरीज खत्म होने के बाद भी आप यही कहते रहेंगे, सर TRANSLATION नहीं आता, सर TRANSLATION करना सिखा दो, तो फिर उस समय मैं वापस सीरीज चालू नहीं कर पाऊंगा। अभी तो चल रहा है ना, डेली का थोड़ा थोड़ा काम है, तो अभी कर लो जा करके, ठीक है। चलिए मैं आंसर बता देता हूं। तो पीपल के साथ सिंपल फ्यूचर टेंस में कौन सा हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए? तो यहां पर सीधा हमारा हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा विल। कौन सा हेल्पिंग वर्ब आएगा? विल आएगा। गर्ल के साथ पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में कौन सा आना चाहिए? गर्ल हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो इसका मतलब पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में हम इसके साथ वॉज का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट आ गया टीम के साथ प्रेजेंट परफेक्ट में कौन सा हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए? तो टीम हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है जो कि काउंटेबल नाउन में बनता है, ठीक है। उसके अलावा हमारे कलेक्टिव नाउन को दर्शाता है, तो समूहवाची संज्ञा है, सिंगुलर है, तो क्या लगाऊंगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में? मैं लगा लूंगा यहाँ पे हैज। नेक्स्ट आ गया बॉयज के साथ प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में क्या लगेगा? तो बॉयज के साथ सबसे पहले लग गया हैव और हैव के साथ लग गया मेरा बीन, तो have been present perfect continuous tense में लगेगा। टॉमी के साथ पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में क्या लगेगा? तो टॉमी के साथ पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में हो गया वॉज। वाटर के साथ प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में क्या होगा? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में वाटर हो गया हैज। टीचर के साथ simple past tense, simple past tense में दिमाग ही लगाने की जरूरत नहीं, एक ही सिंपल पास्ट में और पास्ट परफेक्ट में कोई दिमाग ही नहीं लगाना, एक ही तो हेल्पिंग वर्ब दे रखा है, डिड और हेड, तो जो भी सब्जेक्ट रहे हमारा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आंसर हमारा सेम ही रहेगा। सर्वेंट के साथ फ्यूचर सिंपल टेंस में क्या लगेगा, तो सेम विल वापस आ जाएगा। ठीक है, इनका हम लोग यहां पर इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, अगले हमारे जो आंसर्स हैं वो कौन कौन से हैं। आई के साथ फ्यूचर सिंपल टेंस में क्या लगेगा, तो आई के साथ मैं शैल का यूज करूंगा। बहुत सारे बच्चे जो है उन्होंने से एक दो बच्चों ने मेरे को कमेंट करके बताया था कि सर अब जो है वो आई के साथ हम लोग विल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, शैल का इस्तेमाल करना आवश्यक नहीं है। ये बात तो गाइज मैंने भी बता दी थी कि भाई जब भी हम इस्तेमाल करते हैं विल या शैल का, तो शैल का इस्तेमाल होता है आई और वी के साथ, लेकिन विल का इस्तेमाल सभी के साथ किया जा सकता है, A B C D E सभी के साथ आप उसका यूज कर सकते हो, तो कोई परेशानी नहीं है। आप चाहो तो यहाँ शैल लगाओ, चाहो तो यहाँ विल लगाओ, लेकिन जब भी हम आई के साथ शैल लगाते हैं तो पढ़ने वाले पर एक अलग सा इंपैक्ट पड़ता है, उस इंपैक्ट को आप खत्म नहीं कर सकते। आप ग्रामर के जो अपग्रेड होने वाले रूल्स हैं उनको इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी कोई मनाही नहीं है, लेकिन एक इंपैक्ट जो पड़ता है बहुत ही पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है जब भी हम आई और वी के साथ शैल का यूज करते हैं। ये आपके कॉन्शियसनेस को रिप्रेजेंट करता है कि आप कितने सचेत हैं लिखते समय, कि आप कितना चेतना के साथ लिख रहे हैं कि नहीं मुझे पता है कि मेरा सब्जेक्ट क्या है और मैं हेल्पिंग वर्ब क्या लगा रहा हूं, वो फ्लो नहीं लगता और वहां पर उस पर विशेष ध्यान जाता है जिससे आपको अच्छे मार्क्स मिलते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात कर रहे हैं हम लोग शी के साथ पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, दिमाग ही लगाने की जरूरत नहीं, वॉज। नेक्स्ट आ गया दे के साथ present perfect tense, have. It के साथ present perfect continuous tense, has been. चलो यू के साथ पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस बनाओ, क्या बनेगा? यू के साथ पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में क्या बन रहा है? वॉज की वर। ही के साथ प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, वी के साथ past simple tense, simple past tense में दिमाग ही नहीं लगाना, डिड. समवन के साथ फ्यूचर सिंपल टेंस या सिंपल फ्यूचर टेंस, क्या लग जाएगा? विल लग जाएगा, शेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक है, इस तरीके से आप अपने सारे आंसर चेक कर सकते हैं और आंसर चेक करके इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको मुझे बताना है कि आपके कितने में से कितने मार्क्स आए, यानी कि टोटल आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन है 16। ठीक है, 16 में से आपके कितने मार्क आ रहे हैं ईमानदारी से बताना। मैं पिछले वीडियो पे जाके चेक कर लूंगा, ध्यान रखना, किसी का भी रैंडमली उठा लूंगा कि किसी ने लिख दिया है 16 में से 16, तो वहां जाकर के चेक कर लूंगा उसका कमेंट कि इसके 16 के 16 सही है कि नहीं है। तो चीटिंग मत करना, ठीक है, ईमानदारी से बताना, ईमानदारी से चेक करना कि भाई कितने सही है कितने गलत है, और फिर मेरे को कमेंट करके बताना। चलिए गाइस, तो फिर ये हमारा लास्ट का होमवर्क हो गया और सेम कंडीशन में आपको आगे प्रैक्टिस भी मिलती रहेगी और प्रैक्टिस के साथ आपको अपने आप को टेस्ट करने के लिए होमवर्क्स भी मिलते रहेंगे और आगे से आगे मैं आपको आंसर्स भी बताता रहूंगा। तो चलिए गाइस, यहाँ हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा मेन वर्ब। मेन वर्ब का मतलब होता है मुख्य क्रिया। मुख्य क्रिया वाक्य में क्या करती है? तो मुख्य क्रिया वाक्य में किसी भी कार्य का होना दर्शाती है। क्या दर्शाती है? किसी भी कार्य का होना दर्शाती है। सीधे सीधे शब्दों में कहूं तो किसी भी एक्शन को डिनोट करती है कि वाक्य में क्या कार्य हो रहा है, कार्य की स्थिति क्या है, कार्य का स्तर क्या है, वो शुरू हो चुका, होता है, हो रहा है, हो चुका, ये सारी की सारी चीजें हमें मेन वर्ब से पता चलती है, मुख्य क्रिया से पता चलती है। अब मेन वर्ब के बारे में अगर मैं बात करूं तो मुझे सबसे अच्छी बात क्या लगती है मेन वर्ब की, कि मेन वर्ब के 75% हिस्से में कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। एक बार पढ़ लिया, काम खत्म। यानी कि कॉन्टिन्यूअस टेंस कोई सा भी हो, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगेगा। और मैंने क्या बोला, कॉन्टिन्यूअस टेंस कोई सा भी हो, और जब मैं कहता हूं कोई सा भी हो तो फिर कोई सा भी हो। जब मैं कहता हूं कॉन्टिन्यूअस टेंस कोई सा भी हो तो ये भी हो, चाहे परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस भी हो, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का इस्तेमाल यहां पर किया जाना चाहिए। साथ ही साथ अगर परफेक्ट टेंस हो तो परफेक्ट टेंस के अंदर हम हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। परफेक्ट टेंस में किसका इस्तेमाल करेंगे? वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। ये दो लाइनें अगर मैं बोलता हूं तो मेरा 75% मेन वर्ब का टॉपिक तैयार हो जाता है। 75% तो मेरा केवल वर्ब की first form plus ING, verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, वर्ब की थर्ड फॉर्म में खत्म हो जाता है। 25% जो है उसके लिए आज का लेक्चर है। आज का लेक्चर केवल किसके लिए है? इस 25% के लिए। इसमें तो भाई अब मैं क्या ही डिस्कस करूं। जब भी कोई कार्य निरंतर अवस्था में होता है, चाहे वो केवल निरंतर अवस्था में हो, चाहे उसकी निरंतरता बता के समय भी बताया जा रहा हो, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का इस्तेमाल करना है। लेकिन जब कोई कार्य पूर्ण हो चुका है, पूर्ण हो चुका था, पूर्ण हो चुका होगा, तो वहां पर मैं वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल हमेशा ही करता हूं, चाहे टेंस मेरा पास्ट हो, प्रेजेंट हो, चाहे फ्यूचर हो। अब यहां हम बात करते हैं कि सिंपल पास्ट टेंस में दो हैं, वर्ब की सेकंड फॉर्म या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना है। तो इसे मैं कह देता हूं ये मेरा ए रूल है, मतलब इसको हमें डिस्कस करना है, इसके बारे में हमें बातचीत करनी है कि कहां तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी, कहां वर्ब की सेकंड फॉर्म लगेगी। अगर आप में से किसी को पता है कमेंट बॉक्स में जाकर के मुझे अभी बताओ, ये टाइम टैग कर देना ताकि मुझे पता चल जाए कि मेरे पढ़ाने से पहले आपने बता दिया था, ठीक है। और सेम कंडीशन में हमें एक कंडीशन यहां और मिलती है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएं या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस, ई एस या आई एस का प्रयोग करें। तो पहला क्वेश्चन तो ये आ गया कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएं या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ S E S I S लगाएं। एक क्वेश्चन तो ये है। दूसरा क्वेश्चन ये आ गया कि ई एस कहाँ लगाएं, आई ई एस कहाँ लगाएं और एस कहाँ लगाएं। तो इन दो क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसको अभी मैं बोलचाल के लिए बी कह रहा हूँ, ठीक है। ये बस केवल इस लेक्चर के लिए है। जो अपन ने वहां लगाया था ना ए बी सी डी, वैसे इसको याद रखने की जरूरत नहीं है। आप चाहो तो वन टू कर सकते हो, ए बी कर सकते हो, ए बी कर सकते हो, जैसे भी चाहो, है ना। तो पहला नियम हम ये डिस्कस करेंगे सिंपल पास्ट टेंस में कब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, कब वर्ब की सेकंड फॉर्म। दूसरा नियम हम ये डिस्कस करेंगे कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ S E S I S कहाँ लगाया जाता है। और तीसरा नियम हम ये डिस्कस करेंगे कि ई एस कहाँ लगाना है, I S कहाँ लगाना है और एस कहाँ लगाना है। रही बात सिंपल फ्यूचर टेंस की, दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं, चाहे कोई भी स्थिति हो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही रहेगी, फर्स्ट फॉर्म के अलावा और कोई फॉर्म नहीं आएगी। तो कुल मिलाकर के ये हमारा सारा का सारा जो चार्ट है ये हमें बताता है कहाँ कौन सी मेन वर्ब इस्तेमाल करनी है, ठीक है। तो आप लोगों ने अगर पहले इसका स्क्रीनशॉट नहीं लिया हो तो एक बार ले लेना, और ताकि आपको एक बार ये ठीक से समझ में आ जाए। तो हम सबसे पहला नियम डिस्कस कर रहे हैं सिंपल पास्ट टेंस का। सिंपल पास्ट टेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म कब लगेगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कब लगेगी। तो इसको मैंने सीधा सीधा दो भागों में बांटा है। कितने भागों में बांटा है? दो भागों में बांटा है। पहला भाग क्या कहता है कि जब हमारी वर्ब, जब हमारा सेंटेंस अफर्मेटिव होता है, यानी कि जब भी हमारा वाक्य जो है वो सकारात्मक होगा। बोलो कैसा होगा? जब भी हमारा वाक्य सकारात्मक होगा तो वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल करना है। उसके अलावा अगर हमारी वर्ब नकारात्मक वाक्य को दर्शा रही है, यानी कि वाक्य अगर हमारा नकारात्मक है या फिर प्रश्नवाचक है या फिर प्रश्नवाचक नकारात्मक है, तो इन चारों ही परिस्थितियों में से केवल एक परिस्थिति में ही वर्ब की सेकंड फॉर्म लगेगी, बाकी तीनों परिस्थिति में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल होगा। आइए उदाहरण से समझते हैं। I went to Patna, मैं पटना गया। अब यहां पर ये मेरा वाक्य सिंपल पास्ट टेंस का है और साथ ही साथ ये मेरा वाक्य अफर्मेटिव है। ऐसा होने की वजह से यहां पर वर्ब की सेकंड फॉर्म लग गई। वर्ब की सेकंड फॉर्म क्या लगी? तो वर्ब की सेकंड फॉर्म हो गई वेंट। वेंट किसकी सेकंड फॉर्म है? तो वेंट गो की सेकंड फॉर्म है। किसकी सेकंड फॉर्म है? गो की। गो वेंट गॉन ऐसे बनता है। तो यहां पर वाक्य सकारात्मक था और सेंटेंस सिंपल पास्ट टेंस का था, तो मैंने वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल किया। I did not go to Patna, मैं पटना नहीं गया। नॉट लगते ही क्या हो गया? वाक्य नकारात्मक हो गया और नकारात्मक होते ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ गई। कौन सी आ गई? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल हो गया, गो का गो ही रह गया। Did I go to Patna, क्या मैं पटना गया था?
तो जैसे ही मैंने अपने पटना जाने पर प्रश्न पूछा कि क्या मैं पटना गया था, वहां भी मेरी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई। Did I not go to Patna, क्या मैं पटना नहीं गया था। यहां पर प्रश्न तो है लेकिन प्रश्न नकारात्मक है। कैसा है, यहाँ पे केवल प्रश्न है लेकिन यहाँ पर प्रश्न नकारात्मक है, तो नकारात्मक प्रश्न होने की वजह से भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल हुआ। यानी कि सीधी सीधी दो टूक बात अगर मैं कहूं, सिंपल पास्ट टेंस में वाक्य सकारात्मक हो, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाओ। वाक्य सकारात्मक ना हो तो कौन सी लगानी है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमें वहां इस्तेमाल करनी चाहिए। ये एक सिंपल सा रूल है, ठीक है गाइस। इस रूल में ज्यादा जोर नहीं आएगा, जोर आएगा अगले रूल में, यहां आएगा, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड नंबर का यानी कि बी वाला रूल है जिसमें हम सिंपल प्रेजेंट टेंस को देखने वाले हैं। सिंपल प्रेजेंट टेंस जो है, रावण है दस सर वाला, एक सर काटते दूसरा उग जाता है, दूसरा काटते तीसरा उग जाता है। सिंपल प्रेजेंट टेंस को बनाने में इतना जोर आता है इसकी कोई हद नहीं। एक तो अगर जब हम रूल्स या डिनोट्स पढ़ते हैं, वो यूनिवर्सल ट्रूथ, डेली रूटीन, हाँ, सडन एक्शन, वो सारी की सारी चीजें देखते हैं तो वो भी ऐसे भर भर के है, नियम भी बहुत ज्यादा। वाक्य बनाने पे आते हैं, हमें लगता है भाई जैसे कॉन्टिन्यूस का बन रहा है, परफेक्ट का बन रहा है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का बन रहा है, बहुत आसानी से वाक्य बन जाए तो बहुत आसानी से वाक्य भी नहीं बनाने देता, वहां पर भी दिमाग खराब करता है। तो यहाँ पर क्या है, हमें दो चीजें देखनी है। सबसे पहले पहली चीज हमें क्या देखनी है, हमारा सेंटेंस अफर्मेटिव है कि नहीं है, यानी कि हमारा जो वाक्य है वो सकारात्मक है कि नहीं है। यदि वाक्य सकारात्मक है, नंबर वन, सब्जेक्ट हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर यानी कि डी कैटेगरी का है, ये ई नहीं है डी है, ठीक है। सब्जेक्ट कैसा है हमारा, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, यानी कि डी कैटेगरी का अगर हमारा सब्जेक्ट है। अगर किसी वाक्य में ये दोनों स्थिति एक साथ मिल जाती हैं तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस, ई एस या I S का प्रयोग करना चाहिए। एल्स, एल्स का मतलब क्या है, अगर ये दोनों परिस्थितियां एक साथ नहीं मिलती, अगर किसी वाक्य में दोनों परिस्थिति एक साथ नहीं मिलती है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना है, उसके साथ एस, ई एस या I S का प्रयोग नहीं करना है। अब इस एल्स को एक बार समझ लेते हैं। तो मैं हिंदी में कहता हूं दोनों अथवा एक के ना होने पर, दोनों अथवा एक के ना होने पर। मान लो किसी वाक्य में ये दोनों ही परिस्थिति नहीं है, यानी कि वाक्य भी सकारात्मक नहीं है और सब्जेक्ट भी थर्ड पर्सन सिंगुलर नहीं है, तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। और मान लो दोनों में से एक नहीं है, वाक्य तो सकारात्मक है लेकिन करता ऐसा नहीं है, या करता तो ऐसा ही है लेकिन वाक्य सकारात्मक नहीं है, तब भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग करेंगे। यानी कि अगर मुझे किसी वर्ब में एस, ई एस, आई एस कुछ भी लगाना है, कुछ भी लगाना है, तो मुझे ये दोनों परिस्थिति उस वाक्य में चाहिए। जैसे यहां पर एग्जाम्पल देखो, यहां पर एग्जाम्पल क्या बता रहा है आपको, राम ईट्स मैंगो। जब मैं राम की बात करता हूं तो डी कैटेगरी में चला गया, और इस पूरे वाक्य को देखता हूं तो वाक्य मेरा सकारात्मक है, अफर्मेटिव है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस लग गया, और इससे क्या बना, ईट से ये हो गया हमारा ईट्स। सिंपल सी बात, क्योंकि मुझे दोनों परिस्थिति मिल गई, मुझे मेरा डी कैटेगरी का सब्जेक्ट भी मिल गया और मुझे मेरा वाक्य भी अफर्मेटिव या सकारात्मक मिल गया, तो मुझे दोनों चीजें मिली, तो मैंने सीधा इसके अंदर एस लगा करके ईट से ईट्स बना लिया। बोलो हाँ कि ना, सही है कि गलत है भाई? Ram does not eat mango, मुझे सब्जेक्ट तो अपने अकॉर्डिंग मिल रहा है लेकिन वाक्य मुझे अपने अनुसार नहीं मिल रहा। वाक्य मुझे सकारात्मक चाहिए था लेकिन ये तो भैया नकारात्मक वाक्य है, नकारात्मक है तो ईट रह गया, S E S I S कुछ नहीं लगा। अगला देखो, क्या मुझे सब्जेक्ट अपने अनुसार मिल रहा है? हाँ मिल रहा है। क्या मुझे वाक्य अपने अनुसार मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये वाक्य क्या है, ये वाक्य मेरा प्रश्नवाचक है, जबकि मुझे अफर्मेटिव चाहिए था, ये तो इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव से मेरा काम चलेगा ही नहीं, तो मैंने ईट का ईट रखा। अगला वाक्य देखो, does Ram not eat a mango, तो यहां पर राम मुझे फिर से डी कैटेगरी का मिल गया, लेकिन वाक्य मुझे फिर से अपने अनुसार नहीं मिला, तो ईट का ईट रह गया, इसमें S E S I S नहीं लगा। सिंपल सी बात है। बहुत सारे बच्चे इस बात को ऐसे याद रखने की कोशिश करते हैं कि सर ये जो S E S I S लगना था ना, ये इसमें ना लग के डू में लग गया, इसलिए यहाँ पे देखो डज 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 दिखाई दे रहा है। ये तरीका सही है, शॉर्ट ट्रिक में याद रखने का तरीका सही है, लेकिन ये कई बार कंफ्यूजन पैदा कर देता है। कंफ्यूजन कब पैदा कर देता है? जब डू को हम हेल्पिंग वर्ब के तौर पे भी देखते हैं और मेन वर्ब के तौर पे भी देखते हैं, क्योंकि डू दोनों की तरह काम करता है। अगर मैं हिंदी में कहना चाहूं करना, तो करना को English में क्या कहूंगा? डू कहूंगा। और यहां पर डू मेरा हेल्पिंग वर्ब भी हो गया, डू मेरा मेन वर्ब भी हो गया। जैसे कि Ram does not do his work, Ram अपना कार्य नहीं करता है। अब ये मेरा वाक्य बना। अब यहां देखो ये डज भी आ गया, डू भी आ गया।
तो इसमें कई बार क्या कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए मैं चाहता हूं कि बचो, ऐसी चीजें जो आगे जाकर के फंसा दें उनसे बचना चाहिए, ठीक है। इसलिए अगर ये तरीका आपको सही लगता है तो आप इस तरीके से याद रखिए, और ये तरीका आपको ज़्यादा सही लगता है तो आप इस तरीके से याद रखिए। अपनी सहूलियत के हिसाब से देख लीजिए। इस तरीके में बस इस तरह की वर्ब जब आए तब हमें थोड़ी सी सावधानी रखनी है, हमें पता होना चाहिए हम किस में डज लगा रहे हैं किस में नहीं लगा रहे, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल इस पर मैं और दूंगा खुद बना करके, ठीक है, क्योंकि वो ज़्यादा बेटर आप पे इंपैक्ट बनाएगा। देखते हैं, चलो शुरू करूं। तो देखो यहां पर अपन ने लिया Ram eats a mango, change करता हूं, राम ईट्स अ मैंगो, ठीक है साहब, ये तो हमें समझ में आ ही गया क्योंकि हमारी सब्जेक्ट की कैटेगरी है डी, सेंटेंस की कैटेगरी है अफर्मेटिव, मेरा काम हो गया। चेंज करो, Ram does not eat a mango. चलो वही वाली बात वापस कर ली मैंने, सब्जेक्ट मुझे अपने अकॉर्डिंग मिल गया, वाक्य मुझे अपने अकॉर्डिंग नहीं मिला। अब मैं इसे चेंज करूंगा, आई ईट मैंगो। अब क्या हुआ, अब मुझे वाक्य अपने अनुसार मिल गया लेकिन कर्ता मुझे अपने अनुसार नहीं मिला, क्योंकि राम की जगह आई आ गया, मुझे डी कैटेगरी का सब्जेक्ट चाहिए था, डी कैटेगरी का सब्जेक्ट नहीं मिला। तो इन दो जगह पे क्या हुआ, यहां मुझे दोनों चीजें मिल गई, यहां मुझे वाक्य अपने अनुसार नहीं मिला, यहां मुझे कर्ता अपने अनुसार नहीं मिला। तो देखो मैंने यहां क्या बोला था, एक के ना होने पर। तो जब आप इन दोनों वाक्यों को देखोगे ना, वाक्य नंबर दो और तीन को, तो आपको पता चलेगा एक चीज तो मिल रही है लेकिन एक चीज नहीं मिल रही है। अब देखते हैं हम लोग इसे कि दोनों के ना होने पर क्या होगा। तो अब देखो यहां पे मैं क्या कहता हूं, I do not eat mango. अब इस वाक्य में क्या हुआ, कर्ता मुझे अपने अनुसार नहीं मिला और वाक्य भी मुझे अपने अनुसार नहीं मिला। ना तो कर्ता मेरे अकॉर्डिंग है ना ही वाक्य मेरे अकॉर्डिंग है। जब दोनों ही परिस्थिति नहीं है, ईट रह गया, ईट रह गया, ईट रह गया, और जब दोनों ही परिस्थिति है, ईट्स आ गया। सिंपल सी बात है कि मुझे अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस, ई एस या आई ई एस लगाना है तो मुझे ये दोनों चीजें चाहिए ही चाहिए। वाक्य मेरा अफर्मेटिव यानी सकारात्मक होना चाहिए, सब्जेक्ट मेरा थर्ड पर्सन सिंगुलर यानी डी कैटेगरी का होना चाहिए, तभी मैं उस काम को कर सकता हूं, अन्यथा नहीं कर सकता हूं। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है कि भैया मुझे ये बता दो कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस लगाना है, ई एस लगाना है, I S लगाना है, ठीक है। आई ई एस कब लगेगा, ई एस कब लगेगा, एस कब लगेगा, बस इस प्रश्न का उत्तर अब हमें ढूंढना है इस लेक्चर के अंदर। हमारे मेन तीन क्वेश्चन थे, तीन में से दो क्वेश्चन हम लोग देख चुके। पहला क्वेश्चन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की second form simple past tense में।
वाक्य देखना है, वाक्य अगर सकारात्मक है वर्ब की सेकंड फॉर्म, वाक्य सकारात्मक नहीं है, मैं उल्टा बोल रहा हूं, वाक्य सकारात्मक नहीं है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब जब सकारात्मक नहीं है तो नकारात्मक प्रश्नवाचक या प्रश्नवाचक नकारात्मक होगा, ठीक है। पहला प्रश्न का उत्तर। दूसरा प्रश्न, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ S E S I S कब लगाया जाता है? यदि सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर हो डी कैटेगरी का और सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव हो, तभी S E S I S लगाएंगे। ये हमारा दूसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न, एस कब लगाना है, ई एस कब लगाना है, I S कब लगाना है, चलिए इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम देखते हैं if a verb ends with, यदि वर्ब के अंत में, क्या कहूंगा, वर्ब के अंत में, किसी भी वर्ब के अंत में एस एस दिखाई दे, सी एच दिखाई दे, S H O X Z दिखाई दे, तो उसमें हम लोग ई एस जोड़ देते हैं। पिछले साल की एक टेक्निक थी, बड़ा मस्त काम आया था उससे, इस बार भी ये काम करते हैं, ठीक है। उसका रिजल्ट अच्छा था, हमने पहली बार ही इस्तेमाल की थी वो टेक्निक कि हमें जो भी याद करना है हम क्लास में ही पांच बार बोलेंगे। पहले मैं बोलूंगा, मेरे साथ साथ आप भी बोलोगे। यदि वर्ब के अंत में S S C H S H O X Z, S S C H S H O X Z, पांच बार बोलो। चलो फटाफट काउंट करके पांच बार बोलो। S S C H S H O X Z, S S C H S H O X Z हो तो हमें ई एस जोड़ देना चाहिए। अगर ये हो तो हमें ई एस जोड़ना चाहिए। तो देखिए, अब देखो यहां पे क्या हो गया, राम क्रॉस द रिवर. अब मान लो ये मेरा प्रश्न है, हालांकि मेरा एग्जाम्पल है लेकिन मैं इसको प्रश्न की तरह सॉल्व करता हूं। क्या मेरे पास मेरी कैटेगरी का सब्जेक्ट है क्या, डी कैटेगरी का? तो है साहब। क्या मेरा वाक्य सकारात्मक है क्या? है साहब। तो इसका मतलब क्रॉस में एस, ई एस या I S लगेगा, ये बात तो तय हो गई। अब बात यह आई कि तीनों में से क्या लगेगा। तो मैंने वर्ब के अंत में देखा एस एस है, और जैसे ही मैंने देखा एस एस है मुझे इस रूल की याद आ गई कि S S C H S H O X Z हो तो ई एस जोड़ना है, यानी कि इसमें ई एस जुड़ेगा। तो मेरा बन गया C R O double S E S. चलिए फटाफट से मैं दो मिनट के लिए रुक जाता हूं, या आप लोग पॉज कर लो वीडियो, इन सब के आंसर फटाफट से कमेंट बॉक्स में दे दो मुझे, इन सब के आंसर कमेंट बॉक्स में दे दो। इसमें से अगर किसी में ई एस नहीं लगने वाला हो वो भी बता देना, किसी में लगने वाला हो वो भी बता देना। फटाफट से इन सब के आंसर लिख दो। चलो कम ऑन, चलिए मैं बता रहा हूं आंसर।
अगर नहीं लिखे हैं तो पॉज कर लो पहले, <laughs> ठीक है। तो यहां पर भी चित्रांश व्यक्ति का नाम है, डी कैटेगरी हो गई, सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव हो गया। मुकेश व्यक्ति का नाम है, डी कैटेगरी, वाक्य हमारा सकारात्मक ही है। शी डी कैटेगरी का प्रोनाउन है, ही she it तीनों डी कैटेगरी में आते हैं, सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव है। सीमा व्यक्ति का नाम है, डी कैटेगरी, उसके अलावा सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव है। बस वस्तु का नाम है, डी कैटेगरी, और सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव, यानी कि इन सब में S S E S I S लगेगा। अब सी एच ये रहा भाई सी एच, एस एच ये रहा एस एच, ओ ये रहा ओ, एक्स ये रहा एक्स, जेड ये रहा जेड, यानी इन सब में ही ई एस लगने वाला है। टीच का क्या बना? टीचेस। पुश का क्या बना? पुशेस। गो का क्या बना? गोज। फिक्स का क्या बना? फिक्सेस। विज का क्या बना? विजेस। ठीक है, इस तरीके से हम लोग देखेंगे कि इन सब में हमने ई एस का प्रयोग किया है। क्यों किया है? क्योंकि इनके अंत में S S, C H, S H, O, X, Z में से कोई ना कोई टर्म हमें मिली है। सेकंड आता है हमारा कि आई ई एस या एस का प्रयोग कब करना है। तो हम आई ई एस को देखते हुए एस को देखेंगे तुलनात्मक रूप से और पूरी तरह से एस में चले जाएंगे। कैसे? तो यदि वर्ब के अंत में, यदि वर्ब के अंत में क्या हो, वाई हो, यदि वर्ब के अंत में वाई होता है तो हमें केवल वाई को नहीं देखना है, हमें यह भी देखना है कि वाई से पहले क्या है। यदि वाई के पहले कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट का मतलब क्या होता है? व्यंजन। अंग्रेजी के व्यंजन पता है ना भाई, स्वर और व्यंजन। अंग्रेजी के स्वर और व्यंजन पता है कि नहीं पता है? वॉवेल्स कौन कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू, ये हो गए पांच। इसके अलावा बाकी जो इक्कीस बचे वो सारे के सारे क्या हैं? कॉन्सोनेंट या व्यंजन कहलाएंगे। तो यदि वाई से पहले कोई कॉन्सोनेंट है, व्यंजन है, तो वाई को हटाकर उसकी जगह आई ई एस लगा दो, वाई को हटा दो, उसकी जगह आई ई एस लगा दो। लेकिन यदि वाई से पहले कोई वॉवेल है, यानी कि कोई स्वर है, तो हमें केवल एस जोड़ देना है और आगे बढ़ जाना है। फिर से कह रहा हूं, वाई से पहले व्यंजन होने पर वाई को हटा दो और वाई की जगह पर आई ई एस लगा दो, नंबर वन। नंबर टू, वॉवेल के बाद में अगर वाई आता है तो केवल एस लगा दो और एस लगा करके आप आगे बढ़ जाओ, आपको कोई समस्या नहीं होगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। अब जरा देखो तो यहां पर ये जो वाई था इससे पहले आर है, ये वाई है इससे पहले भी आर है, R A E I O U में आता है क्या? नहीं आता। और जब नहीं आता तो हमें क्या करना है? वाई को हटाना है, आई एस लगाना है। चलो फटाफट से कमेंट बॉक्स में आंसर, ट्राई का और क्राई का क्या बनेगा? पॉज कर लो वीडियो, मैं लिख रहा हूं।
ट्राइज, क्राइज, ठीक है। तो ट्राई का बन जाएगा ट्राइज और क्राई का बन जाएगा क्राइज। वैसे ही हम देखते हैं प्रे का क्या बनेगा, तो वाई से पहले ए है, वाई से पहले ई है, ये वाला प्रे प्रार्थना करना, ये वाला प्रे शिकार करना। तो यहां पर देखो प्रे का क्या बना, प्रे का बन गया प्रेज, और इस प्रे का क्या बना, तो इस प्रे का भी बन गया प्रेज। यानी कि दोनों के लास्ट में या अंत में हमें किसका प्रयोग कर लेना है, एस का प्रयोग कर लेना है और आगे बढ़ जाना है। ही ट्राइज सो हार्ड, वह बहुत कठिन परिश्रम या बहुत ज्यादा मेहनत करता है। शी क्राइज सो लाउडली, वह बहुत जोर से रोती है। ही प्रेज लॉर्ड विष्णु, वह भगवान विष्णु की प्रार्थना करता है, भगवान विष्णु से प्रार्थना करता है। Tiger preys a deer, tiger जो है वह एक डियर का, एक हिरण का शिकार करता है, ठीक है। हिंदी में बोलते हैं हिरण, संस्कृत में बोलते हैं हरिण, <laughs> है ना, उसमें भी हरिण हो जाता है, हिरण हो जाता है, दोनों का ही काम में लिया जाता है। चलिए, तो इस तरीके से हम देखते हैं कि हमें यहाँ पर ई एस का तो पता चल गया कहाँ लगना है पिछली वाली स्लाइड पे, आई ई एस का भी पता लग गया कहाँ है, आई एस वाई हटाकर आई एस लगेगा, और जहां आई एस नहीं लगेगा और ई एस नहीं लगेगा वहां पर एस लग जाएगा। कोई भी ऐसी परिस्थिति जिसमें ना तो आई ई एस लगा सकते हो ना ई एस लगा सकते हो, यानी कि हमारे पास टोटल सात कंडीशन है। यदि वर्ब के अंत में S S, C H, S H, O, X, Z और कॉन्सोनेंट प्लस वाई ना हो तो प्लस एस करें। ये देखो, with rest of the verbs plus S, बाकी सारी वर्ब्स के साथ हमें एस लगाना है। हिंदी में सीधी सीधी बात लिख दी, सीधी बात नो बकवास। यदि वर्ब के अंत में S S, C H, S H, O, X, Z consonant plus Y ना हो तो हमें सीधा एस लगाना है और आगे बढ़ जाना है। रोहन वॉक का क्या बन जाएगा, वॉक्स बन जाएगा, क्योंकि यहां पे लास्ट में क्या आ रहा है, के आ रहा है, एल के आ रहा है, तो हमारी इन सात परिस्थितियों में तो है ही नहीं, और नहीं है तो एस लगाओ, आगे बढ़ो। शी राइट्स अ लेटर, तो राइट का राइट्स कर लो सीधा। बहुत सारे बच्चे जो हैं कहते हैं मुझे कि सर किसी वर्ब के अंत में यदि ई हो तो ई हटाकर ई एस लगा देना चाहिए।
सच में रियली भाई, ई हटाकर ई एस लगाना है, क्यों है? फालतू बैठे हो और कोई काम धंधा नहीं है तुम्हारे को। ई लगा रहा, ई लगा हुआ ही है तो एस लगाओ और आगे बढ़ो ना। नहीं सर नहीं, ऐसा कैसे, हम तो ऐसा करेंगे ही नहीं, हम तो ई हटा करके ई एस लगाएंगे। <laughs> अरे क्यों लगा रहे हो यार, क्यों लगा रहे हो, सीधा एस लगा दो ना यार, तो ई एस अपने आप ही बन गया है। खुद परेशान, मेरे को परेशान करोगे, क्या मिलेगा? मेरे को सच सच बताओ, ईमानदारी की बात, देखो भाइयों वाली बात कर रहा हूँ, क्या ये, ये सब करके क्या मिलता है तुम लोगों को? हैं? English में कंफ्यूज होने के लिए जगह कम पड़ती है, कम पड़ती है क्या जगह कंफ्यूज होने के लिए? जो ये ऐसी हरकतें और करते हो और कंफ्यूजन बढ़े, ऐसा कोई रूल नहीं है। ऐसे किसी रूल पे फालतू दिमाग मत लगाया करो। सीधे सीधे ये तीन रूल हैं, इन तीन रूल को हमें याद करना है और इसी के साथ हम लोग बहुत आसानी से मेन वर्ब का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मुझे एक काम करके दो, टेन दस इरेगुलर वर्ब जो होती हैं, ठीक है, उसके मुझे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की सेकंड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की फोर्थ फॉर्म, वर्ब की फिफ्थ फॉर्म, ये बना करके आपको मुझे देना है, ठीक है। कोई सी भी दस अपने अपने हिसाब से ले लेना, सब अलग अलग लेना, एक जैसी मत लेना, ताकि हमारी सबकी एक बार वर्ब की प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है, कि वर्ब की first form, second form, third form कौन सी होती है। एग्जाम्पल के लिए मैं एक दे रहा हूं, जैसे कि ईट, इरेगुलर वर्ब उन्हें कहते हैं जिनकी वर्ब की फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों फॉर्म्स अलग अलग होती हैं। ईट, एट, ईटन, ईटिंग और ईट्स, इस तरीके से बना के देना, ठीक है। तो ऐसी कोई वर्ब जैसे कि सिंग, ये भी ऐसी है, सैंग, संग, सिंगिंग एंड सिंग्स, ओके, ऐसे drive, drove, driven, driving, drives, ठीक है। तो ऐसी कोई भी वर्ब जिसकी वर्ब की first form, second form, third form अलग अलग हो, ऐसी ही वर्ब्स हमें लेनी है, दस वर्ब्स लेनी है। कमेंट बॉक्स के अंदर मैं देखूंगा किस किस ने इस काम को किया है, ठीक है। और जो सबसे पहले करेगा, जिसका ये कमेंट सबसे पहला आएगा, उस बच्चे के लिए मैं कुछ ना कुछ अगले लेक्चर में डिस्कस करूंगा। अगले मतलब आने वाले किसी लेक्चर के अंदर, नॉट वेरी नेक्स्ट लेक्चर, लेकिन किसी ना किसी आगे आने वाले लेक्चर में मैं डेफिनेटली उस बच्चे के बारे में बात करूंगा कि वो बच्चा कितना कॉन्शियस था जिसने सबसे पहले इस काम को कंप्लीट किया। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that, take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.